Welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग Mean Deviation निकालना सीखेंगे इन डिस्क्रीट सीरीज में कैसे निकालते हैं। तो सर डिस्क्रीट सीरीज कौन सी होती है गाइस, जिसमें हमें x के साथ उसकी फ्रीक्वेंसी भी गिवन होती है, तो उसे डिस्क्रीट सीरीज कहते हैं। यहाँ पर हमें x गिवन है और उसकी फ्रीक्वेंसी, ठीक है। तो आपको क्वेश्चन में आएगा कि आपको Mean Deviation निकालना है थ्रू द मीन या फिर मीडियन, तो आपको क्वेश्चन में बताया जाएगा। आज हम मीडियन से सॉल्व करेंगे क्योंकि इससे पहले वाली वीडियो में हमने मीन से सॉल्व की थी इंडिविजुअल सीरीज, राइट। अब गाइस सबसे पहले स्टार्ट करने से आ, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करो फॉर न्यू मोर वीडियोस। और आपके जो भी डाउट्स होते हैं, छोटे-छोटे कोई भी डाउट्स हैं बिजनेस, Economics, Accounts में, तो वो आप मेरे से इंस्टाग्राम पर आईडी है Tabitamassey या फिर youtube पर कमेंट के थ्रू पूछ सकते हो। अब आगे बढ़ते हैं गाइस। देखो सबसे पहला जब हम Mean Deviation निकालते हैं तो हमारी सबसे पहली रिक्वायरमेंट होती है, आप चाहे इससे सॉल्व करो या इससे, हम लोग मीडियन से सॉल्व कर रहे हैं तो सबसे पहले हमें मीडियन निकालना आना चाहिए। तो मीडियन का फॉर्मूला क्या होता है guys, n plus one divided by two th item, right. और मीडियन निकालते वक्त कौन सी चीज़ हमें ध्यान रखनी चाहिए कि हमारी सीरीज असेंडिंग ऑर्डर या डिसेंडिंग में अरेंज हो। हमने यहाँ असेंडिंग में ऑलरेडी अरेंज कर रखी है। सेकेंड चीज़, हमें क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी निकालनी होती है। क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी कैसे निकालते हैं, जो भी आपकी फ्रिक्वेंसी सबसे ऊपर है यानी कि फर्स्ट फ्रीक्वेंसी, इसको आप सामने लिख लोगे और नेक्स्ट फ्रीक्वेंसी ऐड करते चलोगे। तो two plus four six, six plus five eleven, then fourteen, sixteen, seventeen, twenty one, right. इसका मतलब है हमारी फ्रीक्वेंसी का टोटल भी क्या आ रहा होगा, 21 आ रहा है। अब हमें इसे मीडियन निकालना है, इससे 21 plus 1 divided by two th item, तो 22 डिवाइडेड बाय 2 कितना आ जाएगा, 11th आइटम। 11th गाइस हमें CF में ढूंढना है। यहाँ पर हमें 11 एग्जैक्टली मिल गया कि 11 है। अगर नहीं होता तो हम जो भी बड़ा नंबर होता, अगर यहाँ लेट करो 9 होता तो हम नेक्स्ट को चूज कर लेते कि भाई बड़े में लाई करेगा 11, राइट। लेकिन यहाँ पे हमें ऑलरेडी 11 आ रखा है, तो यहाँ पर हमारा मीडियन x में से हमें फाइंड आउट करना होता है। 11 नहीं हो जाएगा हमारा मीडियन, हमें x में से फाइंड आउट करना होता है, जो कि आ गया हमारा 8। अब हमें निकालना है गाइस डेविएशन। डेविएशन जो कि मॉड्यूलस में होगा बार में, जिसका मतलब होता है कि आपका साइन नेगेटिव भी पॉजिटिव हो जाता है, ठीक है। तो डेविएशन किससे निकालना है, x का हमारा जो भी मीडियन आया है उससे।
तो यानी कि फोर में से हमें माइनस करना है, मीडियन कितना आया एट, तो four minus eight minus four होना चाहिए, बट इस साइन के थ्रू वो पॉजिटिव फोर हो जाएगा। यहाँ टू, यहाँ जीरो, यहाँ two, twelve minus eight four, fourteen minus eight six, then eight. ये निकालने के बाद आपको एफ डी निकालना है, यानी कि जो डेविएशन आया है इसको एफ से मल्टीप्लाई कर देना है। तो एफ को अगर हम इससे मल्टीप्लाई करें, टू फोर ज़ा एट, फोर टू ज़ा एट, फाइव मल्टीप्लाई जीरो जीरो, थ्री टू ज़ा सिक्स, फोर टू ज़ा एट, देन सिक्स वन ज़ा सिक्स, थर्टी टू। ठीक है, अब हमें इसका टोटल करना है। तो जो हमारा फॉर्मूला होता है गाइस, क्या फॉर्मूला होता है हमारा Mean Deviation का, बहुत सिंपल सा है। देखो इंडिविजुअल सीरीज में सिर्फ summation modulus D upon N होता था, यहाँ पर फ्रीक्वेंसी है तो फ्रीक्वेंसी आगे लग जाएगा, तो summation F modulus D divided by N. तो सबसे पहले हम इसका समेशन करते हैं, ठीक है। एट एट हो गया आपका सिक्सटीन, आठ आठ सोलह, चौबीस, चौबीस प्लस ट्वेल्व प्लस थर्टी टू, तो करो कितना आता है, ये आ गया गाइस सिक्सटी एट। सिक्सटी एट को हमें डिवाइड करना है हमारे एन से, तो एन हमारा यहाँ पे क्या है, जो भी हमारा फ्रीक्वेंसी का टोटल है दैट इज ट्वेंटी वन। अगर हम इसे कट करें तो क्या आएगा, ट्वेंटी वन के टू पे नहीं जाएगा ये, ट्वेंटी वन के थ्री पे जा सकता है, तो हमें इसे थ्री पॉइंट में आंसर आएगा, पॉइंट में आंसर आने के लिए फाइव जीरो, तो थ्री टू ज़ा, तो थ्री पॉइंट टू आंसर आ रहा है, यानी कि हमारा Mean Deviation कितना आ गया गाइस, थ्री पॉइंट टू। ठीक है, अब कई बार हमसे क्वेश्चन में कोफिशिएंट ऑफ Mean Deviation पूछ लेते हैं, तो कोफिशिएंट ऑफ Mean Deviation कैसे निकालते हैं, जो भी आपका Mean Deviation आया है उसको हम, आपने अगर मीडियन निकाला है तो मीडियन से डिवाइड कर देंगे, तो यहाँ पर हमारा मीन, जो भी हमारा Mean Deviation आता है उसको मीन से या मीडियन से डिवाइड करते हैं, तो हमने यहाँ पे मीडियन से सॉल्व किया है तो हम मीडियन से डिवाइड कर देंगे। तो पहले तो हमारा Mean Deviation आया कितना, थ्री पॉइंट टू आया, और मीडियन कितना आया था हमारा, एट आया था। तो अगर आप इसे सॉल्व करोगे तो ये फोर पे चला जाएगा, ठीक है, तो ये आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट फोर, क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास पॉइंट था तो हमने लगा दिया, तो ज़ीरो पॉइंट फोर हमारा क्या आएगा, coefficient of Mean Deviation. Coefficient of Mean Deviation का सिंपल फॉर्मूला होता है, क्या होता है, जो भी आपका Mean Deviation आएगा जैसे कि थ्री पॉइंट टू, उसको मीडियन या फिर मीन जो भी जिससे भी आपने सॉल्व किया है उससे डिवाइड कर देना। हमने क्वेश्चन मीडियन से सॉल्व किया था इसलिए हमने मीडियन से डिवाइड किया। अगर आपने क्वेश्चन मीन से सॉल्व किया होता तो आप मीन से डिवाइड करते, तो आपका कोफिशिएंट ऑफ Mean Deviation आ जाएगा। सो गाइज इस तरीके से हम अपनी सीरीज को सॉल्व करते हैं जो कि बहुत सिंपल है। हमारे फॉर्मूलेज बहुत सिंपल है याद करने, अगर आप इसे एक कंटिन्यू वे में याद करोगे तो आपको इंडिविजुअल का ये दिखाई देगा और डिस्क्रीट में सिर्फ एफ आगे लग जाता है। तो बहुत आसान है फॉर्मूले याद करना।
आसानी से कर सकते हो, बट कैलकुलेशन येस उसका आपको ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि काफ़ी चीज़ें इसमें पॉइंट में आती है, तो उस चीज़ का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। आई होप गाइस आपको ये समझ आया है। अगर इससे रिलेटेड कोई भी डाउट है आप मेरे से इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। Thank you.